आज हम जिसे कुतुब मीनार के नाम से जानते हैं, दरअसल वह एक बहुत ही प्राचीन इमारत है और इसका नाम प्राचीन विष्णु स्तंभ या मेरू स्तंभ है। इतिहासकारों का मानना है कि यह इमारत सम्राट Vikramaditya के नौ रत्नों में से एक खगोल शास्त्री, गणितज्ञ और ज्योतिषाचार्य Varah Mihir के लिए बनवाई गई एक ऐसी इमारत है जिसके माध्यम से खगोलीय जानकारियों पर अध्ययन करना था। क्योंकि उस समय के दौर में खगोलीय अध्ययन करने के लिए दुनिया भर से जाने माने खगोल शास्त्री और ज्योतिषाचार्य यहाँ आते थे और वे इस प्रयोगशाला के माध्यम से देश में होने वाले अनेकों प्रकार के मौसम और उससे संबंधित अन्य जानकारियाँ जुटाते थे। नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त अजय चौहान। Live Knowledge में आज मैं आप लोगों को Delhi में स्थित कुतुब मीनार और उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ तथ्यों के साथ दे रहा हूँ। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई। लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे अनुरोध करना चाहता हूँ कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस को भी आप देख सकें। तो दोस्तों, सूर्य को मिहिर के नाम से भी जाना जाता है और मिहिर शब्द से ही Mehrawali शब्द बना, जो बाद में Mehrauli कहलाने लगा। आज का यह Mehrauli किसी समय में दुनिया भर के लिए ज्योतिष, खगोल विज्ञान और गणित के अध्ययन और शोध का एक बहुत बड़ा केंद्र हुआ करता था। Mehrawali में स्थित इस मीनार के पास ही में 27 मंदिर रूपी कमरे भी बने हुए थे और क्योंकि इस स्थान पर नक्षत्रों के बारे में शोध कार्य होते थे, इसलिए इस स्थान को कुंभ हीरावली नाम भी दिया गया था। आज के दौर में इस मीनार को कुतुब मीनार क्यों कहा जाता है, इसके पीछे भी दो कारण बताए जाते हैं, जिसमें से एक तो यह है कि सन ग्यारह सौ तिरानवे में यहाँ Afghanistan से आए मुगल लुटेरे कुतुबउद्दीन ऐबक ने यहाँ भारी तादाद में Hindu मंदिरों को नुकसान पहुंचाकर उन्हें मस्जिद बनवाने का आदेश दिया। कुतुबउद्दीन ऐबक ने जब देखा कि विष्णु स्तंभ कही जाने वाली यह इमारत इतनी भव्य और विशाल है कि वह सोच भी नहीं सकता था, तो उसने इसको तुड़वाने की बजाय इसमें कुछ बदलाव करके उसे अपना नाम दे दिया और तब से यह मीनार कुतुब मीनार कहलाने लगी। जबकि इसके पास ही में बने एक दूसरे मंदिर को उसने आधा अधूरा तुड़वा कर उस पर एक मस्जिद बनवा दी और उसको नाम दिया Quwwat-ul-Islam Mosque. कहा जाता है कि यह मस्जिद Delhi में बनी सबसे पहली मस्जिद है। इसके अलावा जो दूसरा कारण बताया जाता है उसके अनुसार अरबी भाषा के जानकारों के अनुसार मेरू को अरबी भाषा में कुतुब और स्तंभ को मीनार कहते हैं, अर्थात मेरू स्तंभ बना कुतुब मीनार। अब सवाल उठता है कि इतनी भव्य और विशाल इमारत जो आज कुतुब मीनार के नाम से जानी जाती है और जिसका प्राचीन नाम विष्णु स्तंभ या मेरू स्तंभ है, इसको बनवाने के पीछे मकसद क्या रहा होगा? आखिर क्यों इतनी विशाल और आश्चर्यचकित कर देने वाली इमारत बनवाई गई होगी? दरअसल मेरू स्तंभ को सूर्य से संबंधित बताया जाता है और सूर्य का एक नाम विष्णु भी है, इसलिए मेरू स्तंभ को विष्णु ध्वज के नाम से भी जाना जाता है। इतिहासकारों के अनुसार इस विष्णु स्तंभ में यानी मेरु स्तंभ के चारों ओर ग्रहों की छाया को मापने के लिए स्वर्ण जड़ित लकड़ी के लठ लगे हुए थे और जिन स्थानों पर ये लठ लगे हुए थे उनके छेद आज भी देखे जा सकते हैं। इस प्रकार विष्णु ध्वज या मेरु ध्वज या आज का कुतुब मीनार अपने समय में खगोल विज्ञान और ज्योतिष के अध्ययन और शोध के एक बड़े केंद्र के रूप में विख्यात था। दरअसल Varah Mihir Mehrawali यानी Mehrauli में अपने सहयोगियों के साथ रहकर गणित और ज्योतिष विज्ञान संबंधी शिक्षा का आदान प्रदान किया करते थे। 1974 में सहारनपुर से प्रकाशित Varah Mihir स्मृति ग्रंथ के संपादक Kedarnath Prabhakar के अनुसार मेरु स्तंभ या विष्णु स्तंभ को ही हम कुतुब मीनार के नाम से जानते हैं। और अगर इसके निर्माण को तकनीकी दृष्टि से देखा जाए तो इसकी संरचना श्रीमद् भागवत पुराण में वर्णित Meru Parvat से मिलती है। पुराण के अनुसार Meru Parvat की ऊंचाई पृथ्वी से ऊपर चौरासी हजार योजन और पृथ्वी के भीतर सोलह हजार योजन है। दोनों को मिलाने पर एक लाख योजन बनता है। इसके निचले हिस्से का परिमाप भी सोलह हजार योजन ही है। जबकि Varah Mihir ने इस पवित्र स्तंभ का निर्माण भी ठीक उसी Meru Parvat के आधार पर करवाया और एक हजार गज को एक गज माना। आज भी कुतुब मीनार की धरती के भीतर की गहराई सोलह गज है। नींव के पास का मीनार का घेरा भी सोलह गज है। पृथ्वी के ऊपर मूल मेरु स्तंभ चौरासी गज या दो सौ बावन फीट ऊँचा था, लेकिन इसकी सबसे ऊपरी मंजिल के टूट जाने के बाद से वर्तमान में इसकी ऊंचाई दो सौ चौंतीस फीट और सात इंच रह गई है। मेरु स्तंभ का आकार गाजर या कमल के फूल की पंखुड़ी के समान नीचे से ऊपर की ओर पतला होता चला गया है। मीनार की छाया का निष्कर्ष और इसके पाँच डिग्री अंश पर झुकाव और इसमें 27 विशिष्ट प्रकार से बने हुए रोशनदान इस बात की ओर इशारा करते हैं कि यह विष्णु स्तंभ नक्षत्रों और ग्रहों के अध्ययन के लिए वास्तव में एक विशेष वेधशाला के रूप में प्रयोग होने वाली इमारत थी। यहाँ इस बात के कई प्रमाण हैं कि यह इमारत Varah Mihir की प्रयोगशाला ही थी और साथ ही कुछ इतिहासकारों द्वारा इसे कुतुबउद्दीन ऐबक के द्वारा बनवाने की बात को झूठा साबित करने में कई साक्ष्य आज भी उपलब्ध है। इस मीनार में लिखे गए अभिलेखों के आधार पर यह बात स्पष्ट रूप से कही जा सकती है कि आज की कुतुब मीनार किसी समय में वेधशाला के रूप में प्रयोग की जाने वाली एक संरचना थी और इन तथ्यों से भी बात यह बात स्पष्ट हो जाती है कि मेरु स्तंभ का निर्माण ग्रहों एवं तारों की गति का अध्ययन करने के लिए ही किया गया था। अफगान लुटेरे ऐबक के द्वारा इन नक्षत्र मंदिरों और विष्णु मंदिर को तोड़ देने के बाद उस समय के ज्ञान विज्ञान और उत्कृष्ट सभ्यता संस्कृति का एक महान प्रतीक भी नष्ट हो गया। सत्ताईस मंदिरों को तोड़कर जो मस्जिद बनाई गई, यह मध्ययुगीन इतिहास की सबसे बड़ी बर्बरता का उदाहरण है और इस बात को किसी अन्य धर्म के इतिहासकारों ने नहीं बल्कि इस्लाम के इतिहासकारों ने भी माना है।
चाहे फिर उनकी यह स्वीकारोक्ति और उद्देश्य अपने धर्म और उसका गुणगान रहा हो या फिर अपने बादशाहों के कारनामों को रंगीन बनाकर पेश करना रहा हो। तो साथियों, मैं उम्मीद करता हूँ कि तथ्यों के साथ पेश की गई यह जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। और अगर आप लोगों को मेरा यह वीडियो और इसकी जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें, शेयर भी करें और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।